फॉर एग्जाम्पल आपका सूरज हो गया, चंद्रमा हो गया, पानी हो गया, एक तरीके से ये बायोटिक है, इनके अंदर लाइफ नहीं है। बायोटिक कौन हो गया? आपके पेड़ पौधे हो गए, आपके जानवर हो गए। हाईटेक Mind map है, ऐसा नहीं भैया एकदम सिंपल सिंपल नहीं है, एकदम देख रहे हो पूरा इफेक्ट्स के साथ, स्पेशल इफेक्ट्स के साथ। चलिए, लेकिन दिक्कत और समस्या ये है बेटा कि जो मटके में पानी है वो बहुत जरा सा है, बहुत नीचे है, तो इसको ऊपर लाने के लिए कोई निंजा टेक्निक तो निकालनी पड़ेगी। फॉर एग्जाम्पल हमारा कोयला, पेट्रोलियम अगर एक बार खत्म हो गए भैया मिलियंस ऑफ ईयर्स लग जाएंगे दोबारा बनाने में। तो बच्चा बाड़ी क्या हाल चाल, कैसे हो तुम सब? उम्मीद है बढ़िया हो, मस्त हो, जबरदस्त हो। देखिए आ चुका है पिटारे से एक और Mind map. क्या हाल चाल मेरे जबरदस्त वाले पीवीएंस, स्वागत है आप सबका आपके जबरदस्त वाले सुपर वाले प्लेटफॉर्म Physics Wallah Foundation के ऊपर और आपके एक जबरदस्त और धांसू ताबड़तोड़ वाली सीरीज यानी हमारे Mind map सीरीज के ऊपर। चलिए तो बालक आज लेकर के आया हूं मैं आपके लिए एकदम खतरनाक यानी गर्मा गर्म समोसों के साथ, हरी चटनी लाल चटनी के साथ एक कड़क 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 तड़कता भड़कता Mind map, ठीक है। और ये Mind map का मुद्दा ऑब्जेक्टिव बहुत सिंपल है यार भाई लोग, क्या है कि अपने को सारे सब्जेक्ट्स का मिला के करना है, ठीक है। मैंने ऑब्वियसली आते है यार बाकी सब्जेक्ट्स का Mind map आएगा आपके पास, तो मैंने सोचा यार लास्ट टाइम हिस्ट्री किया था, इस बार बच्चों के लिए थोड़ा ज्योग्राफी वोग्राफी लेकर के आते हैं, है ना। पहला चैप्टर फटाफट से कराते हैं और बस यही अपना मुद्दा, यही अपना एजेंडा। तो देखते हो यार, चलो फटाफट से स्टार्ट कर। देखो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है भाई लोग, सबसे इंपॉर्टेंट इसमें तुम्हारा टाइम। तो कम समय के अंदर रापचिक रिवीजन करने का एक ही मतलब कहते हैं ना एक ही फंडा है, दैट इज अपना Mind map वाला फंडा, ठीक है। तो नोट्स देखो, अभी Mind map के क्लास को इफेक्टिव कैसे बनाना है, नंबर वन, पहले जब मैं आपको समझा रहा हूं तो सिर्फ मेरे पे ध्यान देना है, जो सुना रहा हूं उसको सुनना है कंटिन्यूअस। जैसे गाना सुनते हो ना एकदम खतरनाक अरिजीत सिंह का, क्यों तुम ही हो, तो बिल्कुल समझ जाओ कि वैसे क्या करना है आपने, को बिल्कुल कहानी सुननी है। कहानी सुनने के बाद सारा डाउनलोड करना है। क्या है आपका नोट्स, नोट्स कहाँ मिलेगा भाई? नोट्स मिलेगा आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप जाओगे तो वहां पे आपके Mind map का लिंक मिल जाएगा। आप क्विकली वहां पे जाइए, क्लिक करिए, free of cost notes download करिए और मस्त उसके बाद रिवीजन करिए, ठीक है। फिलहाल जो अगला समय आ रहा है इस अब से लेकर के थोड़ी देर तक, तो जो मैं कहानी सुना रहा हूं उसको एकदम बढ़िया सुन लेना, ठीक है भाई लोग। तो दिमाग में हो जाएगा एकदम सेट, आराम हो जाएगा जीवन में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा Mind map. हाँ देख रहे हो एकदम हाईटेक Mind map है, ऐसा नहीं भैया एकदम सिंपल सिंपल नहीं है, एकदम देख रहे हो पूरा इफेक्ट्स के साथ, स्पेशल इफेक्ट्स के साथ। चलिए तो अपन बात करने वाले किन की चीजों की, आइए भाई लोग बात कर लेते हैं फटाफट से, पेनवा सेलेक्ट कर लेते हैं, मस्त सा एकदम जबरदस्त था। तो हम लोग बात करेंगे आज मोटा मोटे यार रिसोर्स क्लासिफिकेशन की हम बात करेंगे, रिसोर्स प्लान कैसे करते हैं, लैंड कैसे यूटिलाइज करते हैं, सॉइल के टाइप्स वगैरह क्या है, और आपका इरोजन एंड कंजर्वेशन, ठीक है, डन। तो ये होने वाला है अपने Mind मैप्स का स्यापा, मतलब आज का हमारा Mind मैप्स। चलो लेट्स गेट स्टार्टेड। अब देखो जीवन में क्या है यार कि जीवन में अपने को बहुत सारी चीजें चाहिए। अब फॉर एग्जाम्पल मैं आप, आपने थर्स्टी क्रो वाली कहानी सुनी है, थर्स्टी क्रो, तो मैंने आपको एक कहानी सुनाई थी पहले भी थर्स्टी डॉगेश की, कि मेरा जो डॉगेश था बेचारा, ये आदमी क्या है भटकता हुआ जंगलों में चला जा रहा होता है।
अब होता क्या है कि इसको प्यास लगती है, अब लेकिन आसपास पानी नहीं है, फिर इसको दूर एक मटका दिखाई देता है। अब उस मटके में जो पानी है वो काफी नीचे लेवल पे है। तो भैया देखो सिंपल सी बात है, नंबर वन, यानी मटके में रखा पानी हमारे प्यारे डॉगेश बाबू की प्यास तो बुझा सकता है। यानी डॉगेश का नीड क्या है कि उसको कुछ मिल जाए पीने के लिए, और इस नीड को सेटिस्फाई करने का पोटेंशियल किसके पास है, मटके में रखे पानी के पास। लेकिन दिक्कत और समस्या यह है बेटा कि जो मटके में पानी है वो बहुत जरा सा है, बहुत नीचे है, तो इसको ऊपर लाने के लिए कोई निंजा टेक्निक तो लगानी पड़ेगी। तो डॉगेश बाबू क्या करते हैं, अपना डॉगेशी दिमाग चलाते हैं, शैतानी दिमाग चलाते हैं, और उसके बाद इसको कुछ आसपास पत्थर दिखाई पड़ते हैं। तो ये क्या करता है, उन पत्थरों को लेकर के मटके के अंदर डाल देता है, पानी ऊपर आ जाता है, डॉगेश पी लेता है और कहता है हुई हुई हुई, है ना। तो आपने क्या देखा कि पानी तो था, अवेलेबल था, पानी में पोटेंशियल भी था कि डॉगेश के नीड को सेटिस्फाई कर सके, लेकिन उसके लिए क्या जरूरी है कि टेक्नोलॉजी होनी चाहिए। तो डॉगेश भैया ने क्या किया, टेक्नोलॉजी लगाई, साइंस लगाई, वो भी आपकी केओपी सर की फिजिक्स क्लासेस अटेंड करता है भाई, है ना, सुनील भैया केमिस्ट्री क्लासेस अटेंड करता है, तो डॉगेश का साइंटिफिक नॉलेज तो अच्छा है, ठीक है। तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्या किया डॉगेश ने, यहाँ पे एकदम बढ़िया पत्थर पत्थर उठाए और डाल करके वहां पे उसमें डाल दिए मटके में, यानी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल। अब दूसरा सवाल है कि ये टेक्नोलॉजी महंगी होती है, अगर उसको पत्थर लाने में बहुत टाइम लगता है, बहुत पैसा लगता, तो यार बेकार था। लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं, बड़ा आसान था, बड़ा ईजी था, यानी अफोर्डेबल था। तो भैया सस्ते सस्ते सुंदर टिकाऊ पत्थर थे, फ्री में मिल गए उसको, उसने उठा के डाल दिए, है ना। और तीसरी बात, क्या ऐसा करने से किसी का नुकसान हुआ? तो उसका आंसर है नहीं, सबको एक्सेप्टेबल बात है। तो आपने कुल मिला के कह दो कि जो मटके में रखा पानी था वो डॉगेश भैया के लिए रिसोर्स था। क्यों? क्योंकि नंबर वन, उसके अंदर पोटेंशियल था कि डॉगेश की प्यास को बुझा सके, उसके पानी पीने की प्यास को बुझा सके। दूसरा, टेक्नोलॉजी अवेलेबल थी। तीसरा, इकोनॉमिकली भी अफोर्डेबल था, यानी महंगा नहीं था। चौथा, सबके द्वारा एक्सेप्टेबल था, यानी कल्चरली एक्सेप्टेबल था। तो यानी इसके अंदर सारे गुण थे एक रिसोर्स बनने के। तो आप किसी भी चीज को रिसोर्स कब कहते हो? हम किसी भी चीज को रिसोर्स कब कहते हैं बेटा? जब वो चीज टेक्नोलॉजिकली एक्सेसिबल होती है, इकोनॉमिकली फिजिबल होती है और कल्चरली हर एक इंसान द्वारा एक्सेप्टेबल होती है, तो एक बन जाता है, कोई भी चीज बन जाती है आपकी रिसोर्स। अब देखिए हम लोग resources को कई सारे तरीकों से क्लासिफाई करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल उनके ओरिजिन के बेसिस, बायोटिक और एबायोटिक। इसको सरल शब्दों में समझ लीजिए, बायोटिक का मतलब जिसके अंदर जीवन है यानी लिविंग कंपोनेंट्स, और एबायोटिक का मतलब जिसके अंदर जीवन नहीं है। फॉर एग्जांपल आपका सूरज हो गया, चंद्रमा हो गया, पानी हो गया, एक तरीके से एबायोटिक है, इनके अंदर लाइफ नहीं है। बायोटिक कौन हो गया? आपके पेड़ पौधे हो गए, आपके जानवर हो गए, ये सब बायोटिक है। फिर अगर हम बात करें on the basis of exhaustibility, यानी रिन्यूएबल और नॉन रिन्यूएबल। रिन्यूएबल का मतलब होता है जो दोबारा से रिचार्ज हो जाए, है ना, अगर एक बार खत्म हो गया तो उसको आप दोबारा से जल्दी से बना सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपका वाटर एक रिन्यूएबल रिसोर्स भी है, बिकॉज आप देखोगे कि पानी अगर आपका जो है रेगुलरली रिचार्ज होता रहता है, कैसे भाई? धूप पड़ती है, धूप से क्या होता है, जो नदियों का पानी होता है, समुद्र का पानी होता है, इवापोरेट होता है, बादल बनते हैं, वापस से बारिश होती है, वापस पानी इधर ही आ जाता है, तो वाटर क्या है, रिचार्ज होता रहता है, ठीक है। फिर कुछ ऐसे resources होते हैं जो कि नॉन रिन्यूएबल है, यानी एक बार अगर खत्म हो गए तो या तो ये बन नहीं सकते या फिर इनको बनाने में बहुत समय लगेगा। फॉर एग्जाम्पल हमारा कोयला, पेट्रोलियम अगर एक बार खत्म हो गए भैया मिलियंस ऑफ ईयर्स लग जाएंगे दोबारा बनाने में। तो ये एक बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है आपके नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स का। अब देखिए अब बात आती है ओनरशिप के बेसिस पे, यानी मालिक कौन है, है ना। तो इसके बेसिस पे हम चार resources की बात करेंगे, इंडिविजुअल, कम्युनिटी, नेशनल और इंटरनेशनल, ठीक है। इंडिविजुअल यानी वो रिसोर्स जो आपको बिलोंग करता है। फॉर एग्जांपल मान लीजिए जो मेरा लैपटॉप है वो मेरा रिसोर्स है, मेरे काम धंधे करता है वो सारे, ठीक है। तो जो लैपटॉप है उसका मालिक कौन है, उसका मालिक मैं हूं, यानी ये मेरा इंडिविजुअल रिसोर्स है। आप जिस अपने फोन के ऊपर पढ़ाई कर रहे हो उसके मालिक कौन है, उसके मालिक आप हो, है ना। आप जो स्कूल बैग लेकर के जाते हो, किताबें लेकर के जाते हो, उसके ओनरशिप किसके पास है, आपके पास है, तो वो आपका इंडिविजुअल रिसोर्स है। वैसे अगर आप देखो कई बार क्या होता है, सरकार कुछ पैसे लेकर के गांव के अंदर किसानों को जमीनें देती है, ठीक है। तो जमीनों का मालिक कौन हुआ, जमीनों का मालिक हुआ आपका किसान। शहरों के अंदर लोगों के अपने बड़े बड़े घर होते हैं, उन घरों का मालिक कौन होता है, भाई लोग होते हैं। तो ये सारे resources हो जाते हैं आपके इंडिविजुअल। अब आती है कि बच्चे बात कम्युनिटी ओन resources की। तो देखिए वो resources हैं जिनको कुछ ग्रुप ऑफ पीपल ओन करते हैं, है ना। फॉर एग्जांपल मान लीजिए आपने देखा होगा कि आपके इलाके में, आपकी कॉलोनी में एक पार्क होगा, है ना। उस पार्क में क्या है, वो पार्क को कंस्ट्रक्ट करना, मेंटेन करना, आपके इलाके के लोग उसकी काफी देखभाल करते होंगे, यानी आप कह सकते हो एक कम्युनिटी के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला रिसोर्स है। इसके अलावा आप देखोगे जब इंसान मर जाता है तो उसको जलाने का अलग अलग तरीका है ना, किसी धर्म में जलाया जाता है, किसी के अंदर जमीन के अंदर गाड़ दिया जाता है। तो हर एक का अपना एक प्रॉपर बरियल ग्राउंड है, यानी हिंदूज का अपना शमशान घाट होता है, मुस्लिम्स का अपना कब्रिस्तान होता है, क्रिश्चियंस का भी अपना ग्रेवयार्ड या कब्रिस्तान होता है। तो हर एक कम्युनिटी का अलग अलग तरीका है अपने डेड बॉडीज को आ, मतलब फाइनल उनके राइट्स करने का, अंतिम संस्कार करने का, और इसके लिए उनके अलग अलग जगह है। तो ये भी एक बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है आपके कम्युनिटी ओन resources का। फिर आती है बात नेशनल resources की। देखिए नेशनल resources मतलब देश के अंदर जो भी अवेलेबल है, आपका घर, मेरा घर, पेड़ पौधे, जंगली जानवर, हर एक चीज जो है बेटा वो देश की है, है ना। और कभी-कभी इनफैक्ट देश की जो अथॉरिटीज होती हैं, जो गवर्नमेंट अथॉरिटीज होती हैं, उनके पास ये पावर होती है कि अगर देश के लिए कुछ बढ़ाई की जा रही है तो उसमें आपकी प्राइवेट प्रॉपर्टी को भी एक्वायर किया जा सकता है। अब फॉर एग्जाम्पल आपने बड़ा हल्ला सुना होगा आजकल जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का, ठीक है भैया, यूपी के अंदर बड़ा खतरनाक एयरपोर्ट बन रहा है, इसको हम नाम दिया हुआ है जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट। अभी जो जेवर है बेटा एक्चुअली तो एक गांव ही था, गांव में किसान थे। अब इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाना है तो आपको क्या चाहिए, जमीन चाहिए। तो जमीन किससे लेंगे, गांव के किसानों से लेंगे। लेकिन सरकार क्या कर रही है, ऑब्वियस सी बात है, उनको कुछ खर्चा दे रही है, एक्सपेंस दे रही है, उनकी जमीन खरीद रही है। तो अगर आप देखोगे जमीन किसानों की प्राइवेट प्रॉपर्टी है, लेकिन अभी क्या है कि एक देश के लिए कुछ बड़ा प्रोजेक्ट बनाना है, देश के लिए कुछ करना है, तो वहां पे सरकार के पास पावर आ जाती है कि किसानों से नेगोशिएट करके उनकी जमीन को खरीदा जा सके और एयरपोर्ट बनाने में इस्तेमाल किया जा सके। ठीक है, डन बच्चों। इनफैक्ट अगर आप देखोगे जैसे हमारा लैंड बॉर्डर होता है ना, जैसे अपना इंडिया पाकिस्तान वाला बॉर्डर है, इंडिया चाइना वाला बॉर्डर है, वैसे अपना जो पानी होता है ना, पानी यानी जो कोस्टल एरियाज होते हैं वहां पे भी अपना बॉर्डर है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप लगभग लगभग 22 नॉटिकल माइल्स के आसपास चले जाओगे, यानी जो भारत के कोस्टल इलाके हैं, तटीय इलाके हैं, वहां से 22 नॉटिकल माइल्स तक अगर आप ओशन में जाते हो तो वो इलाका पूरा भारत की सीमा है, यानी वो आप कह सकते हैं भारत का वाटर सीमा है। उसके अंदर आने का मतलब है भारत के अंदर एंटर कर गए। तो ये हर एक देश के साथ होता है, इसको हम कहते हैं टेरिटोरियल वाटर। तो उसके अंदर आने वाला भी जितना सामान है वो सारा का सारा उस देश को ही बिलोंग करेगा। अब देखिए आते हैं इंटरनेशनल resources, यानी वो resources है जिनको कोई एक कंट्री ओन नहीं करती बट कोई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन इसकी देखभाल करता है। अब जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप देखें तो अपने कोस्ट से, अपने तटीय इलाके से 200 किलोमीटर से 200 नॉटिकल माइल्स तक का जो इलाका है वो कहलाता है आपका एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, है ना। तो वहां से कोई भी सामान को आप इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी भी देश के लिए लागू हो रहा है। लेकिन उसके बाद अगर आप बात करो तो वो इलाका ओपन ओशन को बिलोंग करता है, यानी बिना इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस के परमिशन से कोई भी देश उस इलाके से कुछ नहीं निकाल सकता। फॉर एग्जाम्पल इंडिया की अगर मैं बात करूं, इंडिया के पास एक प्लस पॉइंट ये है कि भारत के पास अधिकार दिया गया है कि हम लोग मैंगनीज निकाल सकते हैं इंडियन ओशन से, ठीक है। अब आते हैं आपके on the status of development, right last वाला, यानी potential developed stock and reserve. देखिए पोटेंशियल का मतलब है आपके अंदर कैपेसिटी, आपके अंदर क्षमता है, है ना। लेकिन आप क्या कर रहे हो कि आपकी क्वालिटी को ठीक तरीके से एनालाइज नहीं किया गया है, इस वजह से आपके परफॉर्मेंस में थोड़ी कमी है। अब ये वो resources हैं जिनकी क्वालिटी एंड क्वांटिटी को अभी ठीक तरीके से सर्वे नहीं किया गया, नापा नहीं गया। अगर ये कर लिया जाए तो शायद ये और बेहतर परफॉर्म कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल राजस्थान और गुजरात की बात करिए, राजस्थान गुजरात आप देखेंगे तो यहाँ पे नंबर वन धूप काफी पड़ती है, सोलर पावर का अच्छा अपॉर्चुनिटी है। दूसरी बात हवा काफी तेज आपको मिलेगी तो विंड पावर भी डेवलप हो सकता है। लेकिन दिक्कत क्या है कि इन इलाकों को ठीक से सर्वे नहीं किया गया, ठीक से इनकी छानबीन नहीं की गई है कि क्वालिटी और क्वांटिटी ऑफ रिसोर्स कितना अवेलेबल है। एज अ रिजल्ट आप देख सकते हो कि अभी भी इन इलाकों में पोटेंशियल है और ज्यादा डेवलप होने का, ठीक है। डेवलप्ड resources जिनका सब कुछ सही चल रहा है, जो ऑलरेडी आपके द्वारा यूटिलाइज किए जा रहे हैं। अभी देखिए स्टॉक क्या होता है, स्टॉक वो चीज होती है जो आप, जो आपने अपने भंडरिया में रख दिया, ठीक है। भंडरिया क्या होती है, आप देखोगे पुराने जो मकान होते हैं वहां पे ऊपर थोड़ा सा स्टोरेज स्पेस होता है ना, तो कभी-कभी ऐसा होता है कोई चीज ऐसी जिसको इस्तेमाल करना नहीं आता हमें, हम क्या करते हैं उठा करके सीधे भंडरिया में रख देते हैं। अब समझ जाइए वैसा ही है कि आपके पास नो डाउट टेक्नोलॉजी ही नहीं है अभी कि आप इसका इस्तेमाल कर सको। फॉर एग्जाम्पल वाटर, अब मान लीजिए क्या है, ये पानी है मेरे हाथ में, ठीक है। तो पानी को आपको पता है यार पानी के अंदर हाइड्रोजन ऑक्सीजन दोनों है और दोनों दो जलने वाली गैसेस हैं, ऐसी गैसेस जो एनर्जी प्रोड्यूस कर सकती हैं। लेकिन हमारे पास अभी फिलहाल टेक्नोलॉजी नहीं है कि हम वाटर को तोड़ के हाइड्रोजन ऑक्सीजन अलग करें और उसको एज अ फ्यूल इस्तेमाल करें। तो जब ये टेक्नोलॉजी भारत में आ जाएगी तब हो सकता है हम इसका इस्तेमाल करने लग जाएं। अब क्या है रिजर्व्स। अब देखिए रिजर्व क्या होता है। रिजर्व का मतलब है कि बहुत सिंपल सी बात है, जो आपके पास ऐसे रिसोर्स हैं जिनको आप बड़ी बचा बचा के यूज कर रहे हो, ठीक है। तो आप कह सकते हैं एक छोटा सा हिस्सा है ना, स्टॉक का सबसेट आप कह लीजिए। तो रिजर्व जनरली वो रिसोर्स हैं जिनको आप एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजी, यानी जो आपके पास टेक्नोलॉजी प्रेजेंट है उसकी मदद से इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन आप क्या कर रहे हो, इसका इस्तेमाल बचा बचा के कर रहे हो ताकि आगे आने वाली जनरेशंस के लिए भी आप इसे रख सको। फॉर एग्जाम्पल भारत में हाइड्रो पावर, भारत में नदियां हैं, बहुत सारी नदियां हैं, इसका इस्तेमाल करके आप बिजली बना सकते हो। लेकिन आप देखोगे भारत का अभी 22 से 23 प्रतिशत ही परसेंटेज जो है बिजली वो पानी से बनाया जा रहा है और बाकी बिजली अभी भी हम कोल वगैरह पेट्रोल वगैरह से बना रहे हैं, ठीक है। तो हम यही चाह रहे हैं कि यार एटलीस्ट हाइड्रो पावर को थोड़ा कम यूटिलाइज किया जाए, रीजन कि आगे आने वाली जनरेशन के लिए भी इसको हम बचा के रख पाए। अगर कोयला या डीजल पेट्रोल खत्म हो जाता है तो आप क्या करोगे, तो हाइड्रो पावर एक बहुत अच्छा ऑल्टरनेटिव है। तो अभी ये रिजर्व में काउंट किया जा सकता है कि इसको हम इस्तेमाल तो कर रहे हैं लेकिन बड़ी कम कम संख्या में, कम कम यूसेज में, ठीक है प्यारे बच्चों। पोटेंशियल से बिल्कुल अलग है यार, पोटेंशियल के साथ ऐसा नहीं, पोटेंशियल में तो दिक्कत ये कि आपने सर्वे नहीं किया, इस वजह से यूटिलाइज नहीं कर पा रहे। यहाँ पे हम जान के बचा के यूज कर रहे हैं रिजर्व को, ठीक है। तो ध्यान रखना है, इसमें कंफ्यूज मत होना। आगे बात करते हैं ना, अब क्या है कि भाई डेवलपमेंट ऑफ रिसोर्स का इस्तेमाल मतलब क्यों जरूरी है, why is development of resource important? इसका बहुत सिंपल सरल तरीका है, देखो मैं आपको बताऊं अगर तो देखिए नंबर वन, resources इंपॉर्टेंट है हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ को मेंटेन करने के लिए, लेकिन दिक्कत क्या है कि हमने कुछ ऐसे कांड कर दिए हैं इसके चलते रिसोर्स खतरे में आ गए। नंबर वन, हमने क्या किया है कि कुछ लोगों के हाथ में जो बहुत ज्यादा पावरफुल लोग हैं, रिच लोग हैं, अब वो क्या करते हैं, resources पे कब्जा करके बैठ जाते हैं। एज ए रिजल्ट समाज में एक विभाजन बन गया, एक डिवाइड बन गया कि एक इंसान वो जिसके पास resources हैं यानी अमीर आदमी, और दूसरा वो जिसके पास नहीं है यानी गरीब आदमी, ठीक है। अब आप देखो कि फॉर एग्जांपल एक बड़ी कंपनी, एक बड़ी फर्नीचर कंपनी का मालिक है, वो क्या करेगा, बड़ी आसानी से जंगलों को कैप्चर कर लेगा, बड़ी आसानी से अपने पैसे और पावर का यूज करके जंगलों को काट करके अपनी फर्नीचर की दुकान चलाएगा, इससे उसको पैसे आएंगे। लेकिन एक बेचारा गरीब आदमी जिसके पास लकड़ी जिसको इसलिए चाहिए ताकि वो अपना घर बार चला सके, यानी अपने घर में खाना बना सके, वो उस आदमी के हाथ में कुछ है ही नहीं। तो एज ए रिजल्ट आप देख पा रहे हो कि जो पावरफुल है, जो पैसे वाला है, वो सब चीज पे कब्जा करके बैठा है, और जिसके पास बेचारे के पास पावर नहीं है वो बेचारा ऐसे ही बैठा हुआ है। तो यानी सोसाइटी डिवाइड हो गई है अभी रिच एंड पुअर में, हैव्स एंड have nots में। इसके अलावा ग्लोबल इकोलॉजिकल क्राइसिस, आप देखो ग्लोबल प्रॉब्लम्स आ गए कई, कई सारे, जैसे फॉर एग्जांपल ग्लोबल वार्मिंग, आपका ओजोन लेयर में छेद हो गया है, एनवायरमेंटल पोल्यूशन, जमीन बर्बाद होती जा रही है। तो ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं जो हमारे इनडिस्क्रिमिनेट यूजेज की वजह से पैदा हो गए, राइट। अब क्या है इसका सोल्यूशन क्या है बेटा, कि जो resources हैं इसको इक्वल तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किया जाए, रिसोर्स की प्रॉपर प्लानिंग की जाए जो कि बहुत जरूरी है, और तीसरा सस्टेनेबल डेवलपमेंट किया जाए, ठीक है। तो ये तीन तरीके हैं जिससे आप resources को बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सकते हो बिना एनवायरमेंट को डैमेज किए। अरे यार ये तो मैंने वही बोल दिया सस्टेनेबल डेवलपमेंट का डेफिनेशन। सस्टेनेबल डेवलपमेंट भी यही कहता है कि भैया जो प्रेजेंट में आप डेवलपमेंट कर रहे हो इस तरीके का हो कि आपके पर्यावरण को नुकसान ना हो, और साथ ही साथ जो आगे आने वाली जनरेशन हैं उनकी जरूरतों के साथ भी आप कॉम्प्रोमाइज ना करिए। That is called sustainable development, ठीक है। अब अगर देखेंगे तो इन सारे मुद्दों को डिस्कस करने के लिए वर्ल्ड लीडर्स ने सोचा एक काम करते हैं भैया, मीटिंग बुलाते हैं, वहां थोड़ा चिकन तंदूरी भी हो जाएगा, खा पी लेंगे, मजा भी आ जाएगा। तो क्या हुआ, ये सारे जो लीडर्स होते हैं ना भाई लोग अपने देश के, इन्होंने क्या किया, रियो डी जेनेरियो एक जगह है ब्राजील के अंदर, उसमें एक अर्थ समिट बुलाई, इसमें कॉन्फ्रेंस बुलाई, यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस है ना, तो ऑन एनवायरमेंट है ना वगैरह। तो ये हुई 1992 के अंदर, जिसमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट को डिस्कस किया गया और एक और एजेंडा 21 करके बच्चे ऑब्जेक्टिव है उसको डिस्कस किया गया। अब देखिए क्या था इस कॉन्फ्रेंस के अंदर, मैं आपको बताता हूं। देखो बहुत सिंपल है कि उन्नीस सौ बानवे में जो अर्थ समिट हुई रियो डी जेनेरियो में, इसको हम रियो कन्वेंशन के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ पे करीब 100 से ज्यादा हेड ऑफ स्टेट से ये लोग आए और इन्होंने आके कई सारे डिक्लेरेशन पे साइन किया, ठीक है। इनका दो मेजर मुद्दे थे। Number one, global climatic change से फाइट करना, जो क्लाइमेटिक चेंज हो रहा है वर्ल्ड के अंदर, जितना भी एनवायरमेंट को नुकसान हो रहा है उसको बचाना, क्लाइमेट चेंज को फाइट करना। दूसरा इंपॉर्टेंट मुद्दा था यहाँ पे कि जो लोकल लेवल पे, यानी अलग अलग देशों के अंदर जो अलग अलग प्रॉब्लम्स, फॉर एग्जाम्पल लोग गरीब हैं, पावर्टी है लोगों के अंदर, है ना, सोशल इक्वालिटी नहीं है, ठीक है, या बीमारियां हैं कई तरीके की, इन सब डिसीज, इन सब चीजों को भी म्यूचुअल कॉपरेशन यानी मिलजुल करके जो है फाइट करना। इसके लिए इन्होंने क्या किया, एक बढ़िया सा डिक्लेरेशन बनाया, एक बढ़िया सा डॉक्यूमेंट बनाया जिसको आप एजेंडा 21 भी कहते हैं। तो इसका मेजर मुद्दा यही था कि 21वीं शताब्दी यानी ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी तक जितने भी कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया है इस कॉन्फ्रेंस में, वो एक एम बना रहे थे, एक, एक गोल बना रहे थे अपने लिए कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी तक हमको सस्टेनेबल डेवलपमेंट को अचीव करना है, ठीक है। और इन्होंने ये भी कहा कि हर एक इंसान को, हर एक गवर्नमेंट को अपने लोकल लेवल पे भी एक एजेंडा 21 बना लेना चाहिए, ठीक है प्यारे बच्चों। तो यही हुआ था इस पूरे कॉन्फ्रेंस के अंदर। अच्छा, अब कहानी आगे बढ़ती है बेटा यहाँ पे कि एक सवाल उठता है कि सर रिसोर्स प्लानिंग क्यों जरूरी है। बहुत जरूरी क्वेश्चन है यहाँ पे, ठीक है, कि रिसोर्स प्लानिंग क्यों जरूरी है। अब अगर आप देखोगे तो आपका जो अलग-अलग रीजन्स है ना बच्चे, उनमें अलग-अलग resources हैं। फॉर एग्जांपल आप भारत की बात करें, इंडिया में अगर मैं बात करूं आपसे, तो भारत में आप देखोगे कि लद्दाख के अंदर नो डाउट वहां का कल्चर बहुत रिच है, लेकिन अगर आप पीने वाले पानी की बात करिए या वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करिए, रोड्स वगैरह की बात करिए, तो इतने बढ़िया नहीं है। अभी इंप्रूव हो रहे हैं बट उतने लेवल पे नहीं है। आप अरुणाचल जाइए, अरुणाचल में बहुत पानी है, बहुत अच्छा खासा पानी अवेलेबल है वहां पे, लेकिन वहां का इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत सही नहीं है, है ना। वहां पे प्रॉपर आप कह सकते हैं रोड्स वगैरह, प्रॉपर ब्रिजेस वगैरह, इनकी थोड़ी कमी है। फिर अगर आप बात करोगे बच्चे भारत के, आप ऐसे राज्यों में आ जाइए, छत्तीसगढ़, झारखंड, है ना, तो यहाँ पे क्या है, यहाँ मिनरल वेल्थ बहुत ज्यादा है, लेकिन एग्रीकल्चर की बात करें तो वहां थोड़ा कमी है। आप पंजाब, हरियाणा, वेस्टर्न यूपी आइए, यहाँ एग्रीकल्चर बहुत जबरदस्त है तो मिनरल्स की कमी है। तो आप एज ए रिजल्ट देख सकते हो कि पूरे भारत के अंदर हर स्टेट का अपना कुछ स्पेशलाइजेशन भी है और कुछ ड्रॉबैक भी है। तो इस ऐसे केस में अगर आपको पूरे देश को डेवलप करना है तो जरूरी है कि resources को इक्वल तरीके से बांटा जाए, है ना, ताकि जिसके पास कम है उसको भी मिल जाए और जिसके पास ज्यादा है उसका भी ठीक ठाक मेंटेन रहे। तो जब resources इक्वल तरीके से बांटे जाएंगे पूरे देश में तो देश का हर एक हिस्सा डेवलप होगा और तभी जो है बेटा आप कह सकते हो कि ओवरऑल कंट्री डेवलप होगा। चलिए, तो एग्जाम्पल हमने ले लिया यहाँ पे, राइट। चलो फिर अगर हम बात करें बच्चे रिसोर्स प्लानिंग की, तो रिसोर्स प्लानिंग का रीजन ही यही कि इस वजह से हमको रिसोर्स प्लानिंग करनी चाहिए। अब सवाल उठता है कि भारत में रिसोर्स प्लानिंग के कंपोनेंट्स क्या हैं। देखिए नंबर वन, ये क्वेश्चन आता है तीन नंबर में कि what are the components of resource planning, ठीक है, रिसोर्स प्लानिंग इन इंडिया। तो पहला है आइडेंटिफिकेशन और इन्वेंट्री ऑफ resources. देखिए बहुत जरूरी है, आपने क्या करना है, सबसे पहले आपको ढूंढना पड़ेगा कि रिसोर्स कहां अवेलेबल है और किस क्वालिटी में अवेलेबल है। इसके लिए फॉर एग्जांपल मान लीजिए भारत में आज कहा जाता है कि यार भारत में लेट्स से एक न्यूज आती है आपके पास कि ब्रेकिंग न्यूज, भारत में यहां पे पाया गया सोना। Let's say breaking news, Bharat में मध्य प्रदेश में पाया गया सोना, लोग भागे, है ना। तो बहुत सिंपल सी बात है। तो वही मध्य प्रदेश में मान लीजिए न्यूज आती है कहीं सोना पाया गया। अब देखिए सोना किस क्वालिटी का है, किस क्वांटिटी का, क्या वो कमर्शियल यूजेज के लिए पॉसिबल है, ये सारी चीजों की मैपिंग करना बहुत जरूरी है। जब तक इसका सर्वे नहीं करोगे, इलाके का मैपिंग नहीं करोगे, क्वालिटी और क्वांटिटी का मेजरमेंट नहीं करोगे, तब तक आप कह नहीं सकते कि जो सोना मिला है उससे फायदा होगा या नहीं होगा। अब दूसरा इंपॉर्टेंट बात है evolving a proper planning structure. अब आपको पता होना चाहिए यार कि सोने को निकालने के लिए भैया रॉकी भाई को बुलाना पड़ेगा या कोई और आएगा, ठीक है। तो सोने को निकालने के लिए क्या टेक्नोलॉजी चाहिए, किस प्रकार का स्किल्ड लेबर चाहिए, कौन से इंजीनियर लगेंगे, किन गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस की परमिशन लगेगी और कितना खर्चा लगेगा, ये सारा का सारा आपको प्लानिंग स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा। और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट प्लान, सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जो आप रिसोर्स प्लान कर रहे हो, जिस रिसोर्स को निकालने का आप ट्राई कर रहे हो, क्या उससे देश का फायदा होगा, क्या देश की प्रगति होगी। यानी रिसोर्स डेवलपमेंट प्लान को ओवरऑल नेशनल डेवलपमेंट प्लान से मैच करना। तो ये तीन इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स है किसके, रिसोर्स प्लानिंग इन इंडिया के। नंबर वन, आइडेंटिफाई करना कि कहां पे रिसोर्स अवेलेबल है, किस क्वांटिटी में, किस क्वालिटी में, इसकी मैपिंग करना, इसका सर्वे करना। दूसरा, क्या टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल लगेगा, किस प्रकार के लेबर लगेंगे, कौन से इंजीनियर, किसका परमिशन लगेगा, कितना खर्चा आएगा, ये सारी चीजें मैनेज करना। और तीसरा, कि क्या जिसको आप डेवलप कर रहे हो वो देश का डेवलपमेंट है होगा, उससे क्या देश को उससे फायदा होगा। ये सारी चीजों को अगर आप एनालाइज कर सकते हो तो आप कह सकते हैं आपने इफेक्टिवली रिसोर्स प्लानिंग कर लिया। आगे बात करते हैं ना। अब देखिएगा हमने क्या किया है, resources को इतना ज्यादा इस्तेमाल कर दिया कि रिसोर्स अभी खत्म होने लगे हैं। इनफैक्ट अगर गांधी की बात करें, गांधी जी की बात करें तो गांधी जी कहते थे कि there is enough for everyone's need but not for everybody's greed. यानी लोगों की जरूरत के हिसाब से बहुत अवेलेबल है, लेकिन लोगों के लालच के लिए अवेलेबल नहीं है, ठीक है। और गांधी जी का यह भी कहना था, गांधी जी कहते थे अगर आपको आज रिसोर्स डिप्लीशन दिख रहा है, यानी resources पे इतना ज्यादा आप कह सकते हैं प्रेशर है, तो उसका बहुत बड़ा कारण जो है आप कह सकते हैं टेक्नोलॉजी है। तो गांधी कहते थे मॉडर्न टेक्नोलॉजी ने सारा कुछ बर्बाद किया है। उनका ये मानना था कि रादर देन नई नई मशीनों के लाने से बेहतर है ऐसी मशीनें लाने से क्या फायदा दस लोगों का जॉब खा जाए। तो गांधी जी का कहना था रादर देन आप मास प्रोडक्शन करने के, मास प्रोडक्शन मतलब बड़ी संख्या में किसी चीज को बनाना मशीनों का इस्तेमाल करके, कहते हैं कि मास प्रोडक्शन मत करो, आप प्रोडक्शन बाय द मासेस करो, रादर देन आप एक मशीन लेकर के आ रहे हो जो दस लोगों की जॉब खा जा रही है। इससे बढ़िया है यार दस लोग हायर करो, काम तो आपको करवाना ही है, तो काम दस लोगों को हायर करके करवा लो, दस लोगों को जॉब भी मिल जाएगी, उनका पेट भी भर जाएगा, मतलब खाने के लिए भी होगा उनके पास, और सबसे इंपॉर्टेंट बात आपका काम भी हो जाएगा। तो रादर देन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करने का आप लोगों का इस्तेमाल करिए, ये गांधी जी का मानना है। तो इंटरनेशनल लेवल पे भी इस बात को क्लब ऑफ रोम ने एडवोकेट किया था, है ना, पहली बार। इनफैक्ट आप कह सकते हो सिस्टमैटिक वे में 1968 के अंदर, ठीक है। 1974 में गांधी जी की फिलोसफी को शुमाकर नामक एक ऑथर है, उन्होंने अपनी किताब स्मॉल इज ब्यूटीफुल में प्रेजेंट किया है। और ब्रंटलैंड कमीशन रिपोर्ट जिसने कहा था कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट ही एक तरीका है हमारे फ्यूचर को सेव करने का, जो वो 1987 में आई थी, है ना, तो उनको भी एक किताब है और कॉमन फ्यूचर करके उसके अंदर उस रिपोर्ट को छापा गया है। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट के रिगार्डिंग बच्चे काफी सारे एग्जांपल्स हमको मिलते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं ना। अब अगर आप देखोगे लैंड resources, देखिए लैंड की बात करें, लैंड एक बड़ा इंपॉर्टेंट रिसोर्स है। क्यों? आप जमीन का इस्तेमाल कई सारी चीजों में करते हैं, जैसे घर बनाने के लिए। अब जिस स्टूडियो में मैं खड़ा हुआ काम कर रहा हूं, जिस स्टूडियो में आपके लिए वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, बेटा ये स्टूडियो भी तो एक जमीन पे बना है, ये जो पूरी बिल्डिंग है जहां पे ऑफिस है हमारा, वो भी तो एक लैंड पे बना है, जमीन पे बना है। तो लैंड resources देखिए नो डाउट बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात, ये बहुत फाइनाइट है, फाइनाइट मतलब बहुत लिमिटेड है यार। तो अगर ये खत्म हो गए, आपके पास जमीन ही नहीं बची, आपने जमीन बेकार कर दी, तो आप सोचो आप कहां जाओगे, कहां रहोगे, क्या करोगे, राइट। इनफैक्ट अगर आप देखोगे तो हमारी जो लैंड है, जमीन है, जंगल, जीव जंतु है ना, ह्यूमन एक्टिविटीज, इकोनॉमिक एक्टिविटीज, इन सब चीज को सपोर्ट करती है ना। अब अगर आप बात करोगे भारत के अंदर 43% एरिया जो है भारत का वो प्लेन एरिया है। अब प्लेन एरिया किस लिए यूजफुल है? ताकि खेती बाड़ी कर सके हम लोग। अगर सोचो भारत में प्लेन एरिया नहीं होता तो आप खेती बाड़ी कहां कर पाते? तो भारत का 43% इलाका क्या है, प्लेन एरिया है, जो कि खेती बाड़ी के लिए अच्छा है। फिर अगर हम बात करें 30% भारत का जो इलाका है वो माउंटेनियस रीजन है। अब माउंटेनियस रीजन में कई सारे फायदे हैं। नंबर वन, माउंटेनियस रीजन से बहुत सारी नदियां निकलती हैं जिससे हमें पानी मिलता है। टूरिज्म के एस्पेक्ट से जो है माउंटेनियस एरियाज बहुत अच्छे हैं। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो 27% जो भारत का रीजन है वो प्लेट्यू एरिया है। प्लेट्यू एरिया किस लिए फायदा है? प्लेट्यू एरिया से आपको बहुत सारे मिनरल्स मिलते हैं, बहुत सारे फॉसिल फ्यूल्स मिलते हैं, जैसे कोयला हो गया, पेट्रोलियम हो गया, है ना, कई सारे मिनरल्स हो गए, बॉक्साइट हो गया, कॉपर हो गया, लाइमस्टोन हो गया, ऐसे बहुत सारी चीजें जो अपने को प्लेट्यू वाले रीजन में मिलती हैं। चल आगे बात करते हैं ना। अब ये क्वेश्चन आता है 5 नंबर का, explain the how this land utilise, ठीक है, लैंड को आप यूटिलाइज कैसे करते हो। देखो नंबर 1, जमीन आपकी प्रेजेंट है in the form of jungles. आप देखोगे तो जंगल्स के फॉर्म में आपको कई बार जमीन मिल जाएगी, है ना। जंगल के अलावा अगर हम बात करें बच्चों तो जमीन, कई सारी ऐसी जमीन है जिस पर आप खेती बाड़ी नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल आपकी बैरन एंड वेस्टलैंड। बैरन का मतलब है बंजर जमीन जो बिल्कुल भी फर्टाइल नहीं, उस पर खेती बाड़ी करना पॉसिबल नहीं है। वेस्टलैंड मतलब पथरीला इलाका है ना, पथरीला इलाका, झाड़ झंकड़ वाला इलाका, तो यहाँ पे भी कुछ बनाना या खेती बाड़ी करना बहुत मुश्किल है, ठीक है बच्चों। चलिए तो ये हो गया। फिर कैटेगरी आया land put to non agriculture uses, यानी ऐसी जमीन जिसका इस्तेमाल आप school, college, hospital, office, flyover ये सब बनाने के लिए इस्तेमाल कर रहे हो, राइट। फिर अगर हम बात करें अदर अनकल्टिवेटेड लैंड, ठीक है, इसमें हम लोग फैलो लैंड की बात नहीं करेंगे, ठीक है। फैलो शब्द का मतलब भी अनकल्टिवेटेड होता है जिसपे खेती बाड़ी ना की जाए, लेकिन फिलहाल हम यहाँ फैलो लैंड्स की बात नहीं कर रहे हैं, हम कुछ और टाइप की जमीनों की बात करें। जैसे for example permanent pasture and grazing land. Permanent pasture क्या होता है, जहां आपकी जो गाय भैंस होती है ना, मस्त एकदम चारा चरती है एकदम, है ना, सुबह के 4 बजे हरा हरा चारा चरे। तो अगर आप देखो तो हमारी जो गाय भैंस आंटीज होती है ना, मतलब गाय भैंस की बात कर रहा हूं मैं, तो उन लोग का सिंपल है यार, वो लोग कढ़ाई पनीर तो खाएंगे नहीं, बटर नान तो खाएंगे नहीं, लच्छा पराठा खाएंगे नहीं, उनको क्या चाहिए, उनको हरी हरी घास चाहिए। तो ये लोग जिस इलाके में चारा चरने जाती है वो कहलाते हैं ग्रेजिंग लैंड्स, ठीक है, ग्रेजिंग लैंड्स या पैस्चर लैंड्स, ठीक है। तो ऐसी जगहों पे भी खेतीबाड़ी नहीं की जाती। फिर land under miscellaneous tree crops. Tree crops क्या होते हैं बच्चे, कई बार आप देखोगे कि जो किसान होता है अपने किसान के जो खेत होते हैं उसमें बजाय अनाज उगाने के कई बार वो पेड़ लगाता है, जैसे आम के बगीचे हो गए, आपके सेब के बगीचे हो गए, तो इस टाइप के चीजों को हम ट्री क्रॉप्स कहते हैं, ठीक है। तो ऐसी चीजों को भी हम कहीं ना कहीं, या फिर और किसी प्रकार का पेड़ हो गया, तो ऐसी चीज, और कई बार मिले जुले पेड़ होते हैं, तो ऐसी चीजों को भी हम कल्टिवेटेड लैंड में काउंट नहीं करते, ठीक है, डन। फिर आती है cultivable waste land. Cultivable waste land क्या होती है बच्चे? कल्टीवेबल वेस्टलैंड का मतलब होता है कोई भी ऐसी जमीन जिसमें 5 साल से ज्यादा हो गए और खेती बाड़ी नहीं की गई। जैसे हमारा डोगेश बाबू है ना, डोगेश, ये पहले एक आदमी किसान भी हुआ करता था, अब क्या इसके दादा की बहुत पुरानी जमीन है, अब क्या है उस जमीन पे करीब 8 साल हो गए इस आदमी ने खेती बाड़ी की नहीं, क्योंकि ये आलसी आदमी है, कह रहा है समोसे बेचने में बहुत मजा आता है, अच्छे अच्छे कस्टमर आते हैं, मैं रोज देखता हूँ, मजा ही आ जाता है, ठीक है, हाँ तो बहुत नालायक इंसान है। तो इसके दादा की जमीन है, तो दादा की जमीन 8 साल से खाली पड़ी है और इसने उतने टाइम से इसमें खेती बाड़ी नहीं की। तो अभी क्या है कि इसकी जमीन किसमें काउंट की जाएगी, कल्चरेबल वेस्ट लैंड के अंदर, ठीक है। यानी ऐसी जमीन है जिसमें 5 साल से ज्यादा हो गया है और उस पर खेती बाड़ी नहीं की गई है, वो कहलाएगा कल्चरेबल वेस्टलैंड, कल्चरेबल, ठीक है, इसको करेक्ट कर लीजिएगा, that's not culturable, that's cultivable, done. थोड़ा और डार्क कलर यूज कर लेता हूं यहाँ पे, ओके चलें।
ठीक है, कल्टिवेबल वेस्टलैंड। चलिए तो अब बात करते हैं हम लोग फैलो लैंड्स की, ठीक है। तो ये तो हमने बात कर ली कि डॉगेश दादा की जमीन आठ साल से खाली पड़ी, उस पर खेती बाड़ी नहीं हुई, तो ऐसी जमीन कहलाती है कल्टिवेबल वेस्टलैंड। और इसे खेती बाड़ी करना मुश्किल बहुत ज्यादा है। अच्छा, अब अगला आता है बेटा करंट फैलो। देखिए करंट का मतलब होता है कोई चीज जो अभी अभी हुई है। तो ऐसी अगर हम बात करें तो ऐसी कोई भी जमीन जिसमें एक साल या उससे कम टाइम से खेती बाड़ी नहीं की गई है वो काउंट की जाती है करंट फैलो में, ठीक है। और अदर करंट तो मतलब इसमें आप या-, याद रखिएगा कि वन ईयर और लेस देन वन ईयर, ठीक है, वन ईयर और लेस देन वन ईयर, तो यानी एक साल या एक साल से कम हो गया है और इससे खेती बाड़ी से हो सकता है छह सात महीने से खेती बाड़ी ना हुई हो, आठ महीने से ना हुई हो या एक साल से ना हुई हो, बट एक साल से ज्यादा नहीं होगा। ध्यान रखिएगा एक साल से ज्यादा नहीं होगा, बिकॉज अगर एक साल से ज्यादा हुआ तो फिर वो अदर देन करंट फैलो में आ जाएगी। यानी कोई भी ऐसी जमीन जिसमें एक साल से लेकर पांच साल के बीच में खेती बाड़ी नहीं की गई है वो कहलाती है अदर देन करंट फैलो। और करंट फैलो में कौन सा होता है, एक साल या उससे कम, जैसे पांच महीना, छह महीना, सात महीना, आठ महीना, नौ महीना, दस महीना, ग्यारह महीना या एक साल, ठीक है। और अदर देन करंट फैलो में एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल, और पांच साल से ऊपर हो गया तो कल्टिवेबल वेस्टलैंड बन जाएगा, ठीक है। पांच साल से नीचे है ना, तो एक से पांच साल के बीच में अगर किसी में खेती बाड़ी नहीं की तो वो कहलाएगा अदर देन करंट फैलो। अगर एक साल या उससे कम टाइम हुआ है खेती बाड़ी नहीं की तो वो कहलाएगा करंट फैलो। डन बच्चों। अच्छा, अब नेट सोन एरिया की बात करते हैं। देखिए नेट सोन एरिया का मतलब है फिजिकल एरिया जहां पे आपने खेती बाड़ी की। फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि मेरे पास दस एकड़ का खेत है, अब उस दस एकड़ के खेत में से आठ एकड़ में मैंने एग्रीकल्चर किया हुआ है, तो वो जो आठ एकड़ का एरिया है वो मैं काउंट करूंगा मेरे नेट सोन एरिया में। अब हो सकता है जो बचा हुआ दो एकड़ हो उसमें मैं साल में एक बार से ज्यादा बार खेती बाड़ी करता हूं, तो मैं क्या करूंगा, अगर मुझे ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया निकालना होगा तो पहली बात मैं वो आठ एकड़ का एरिया लूंगा और वो दो एकड़ का एरिया भी उसमें जोड़ दूंगा जिसमें मैं एक से ज्यादा बार खेती बाड़ी करता हूं, तो फिर मुझे मिल जाएगा ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया। तो नेट सोन एरिया का सिंपल मतलब होता है कि फिजिकल एरिया कितना है, मतलब कितने इलाके में, कितने इलाके, कितनी दूर तक आपने जो है खेती बाड़ी किया हुआ है, ठीक है, that is called net sown area. और उसमें जब आप ऐसा इलाका ऐड कर देते हैं जहां पे साल में एक से ज्यादा बार आप खेती बाड़ी कर रहे हो तो वो बन जाता है आपका ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया। जैसे फॉर एग्जांपल पंजाब हरियाणा का अगर आप टोटल एरिया देखेंगे तो उसमें अस्सी परसेंट से ज्यादा इलाके में खेती बाड़ी होती है, यानी वहां का नेट सोन एरिया आप निकालने जाओगे तो अस्सी परसेंट से ज्यादा है, ठीक है। सॉर्टेड भाई लोग, चले आगे बात करते हैं। ये क्वेश्चन बड़ा अच्छा आता है। अब बात करते हैं भारत में लैंड यूज पैटर्न क्या है। देखिए number one, total geographical area Bharat का कितना है, three point two eight million square kilometre. हालांकि अगर आप देखोगे तो लैंड यूज पैटर्न हमें सिर्फ 93% परसेंट of the total area he available है। रीजन क्या है, कुछ इलाके ऐसे हैं जो बहुत ज्यादा जंगल वाले इलाके, नॉर्थ ईस्ट के इलाके, तो वहां पहुंचना बहुत मुश्किल है, हमारे पास उसका डेटा है ही नहीं, ठीक है। इनफैक्ट अगर आप देखोगे जो pattern of net sown area Bharat में बड़ा ज्यादा वेरी करता है। अगर आप पंजाब हरियाणा जाएंगे तो वहां पे उनका जो टोटल एरिया है स्टेट्स का, उसका अस्सी परसेंट से ज्यादा एरिया जो है उन्होंने खेती बाड़ी में ही लगा दिया है। तो यानी नेट सोन एरिया पंजाब हरियाणा के केस में अस्सी परसेंट है। और वही अगर आप नॉर्थ ईस्ट चले जाइए, भारत के अरुणाचल चले आइए, मिजोरम चले आइए, मणिपुर चले आइए या आइलैंड इलाका चले आइए, अंडमान निकोबार, तो यहाँ का जो टोटल एरिया उसका मात्र दस परसेंट ऐसा है कि जहां पे ये लोग खेती बाड़ी करते हैं, बाकी लोग खेती बाड़ी नहीं करते। रीजन क्या है कि यहाँ पे ज्योग्राफिकल कंडीशंस भी इतने फेवरेबल नहीं है।
आगे बात करते हैं forest area in the country की बात करें, अगर फॉरेस्ट एरिया, अगर हम नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी की बात करें 1952 वाली, वो कहती है कि देश के अंदर फॉरेस्ट एरिया जो है 33% होना चाहिए, लेकिन फिलहाल हमारा जो करंट देश का एरिया है कि देश के अंदर फॉरेस्ट एरिया है वो सिर्फ 23% के आसपास है, जो कि काफी कम है। नाउ अब अगर मैं बात करूं बच्चे लैंड डिग्रेडेशन की, है ना, अच्छा इसके अलावा भी और अगर मैं आपसे बात करूं तो भारत के अंदर कई बार हम जो other than current fallow lands वगैरह होते हैं ना, उसको हम नेट सोन एरिया में काउंट नहीं करते। तो एज अ रिजल्ट आप देखोगे जो भारत का नेट सोन एरिया वो काफी कम आता है। अगर उसको भी आप ऐड कर दोगे तो भारत का नेट सोन एरिया करीब करीब 54% के आसपास आएगा। और हम ऐसा इसलिए नहीं करते क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम आप देखो किसान उस पर खेतीबाड़ी करता ही नहीं है, क्योंकि कॉस्ट ऑफ कल्टीवेशन बहुत हाई है, है ना। किसान को जितना खेतीबाड़ी से इनकम नहीं होगी उससे ज्यादा उसको पैसा लगाना पड़ेगा खेत इंप्रूव करने में। एज अ रिजल्ट ऐसी जमीनें काफी खाली छुटी हुई हैं, तो उनको हमने नेट सोन एरिया में काउंट ही नहीं किया। दैट इज द रीजन कि भारत का नेट सोन एरिया का जब आप वैल्यू निकालते हो तो काफी कम आता है, 45 पॉइंट समथिंग ही आता है। अगर इनको ऐड कर दोगे तो आपका 54% के आसपास आ जाएगा, ठीक है, डन। चलिए अब बात करते हैं बच्चों लैंड डिग्रेडेशन की। देखिए 95% जो हमारा बेसिक नीड्स है जमीन से ही आता है, बट क्या हुआ है कि हमने ओवर यूज की वजह से हमने क्या किया है बच्चों कि लैंड को बिल्कुल डिग्रेड कर दिया, बेकार कर दिया। अगर आप देखोगे भारत में करीब 130 मिलियन हेक्टेयर की जो जमीन है वो भी बिल्कुल बेकार हो चुकी है, डिग्रेड हो चुकी है। इसमें 28% फॉरेस्ट का इलाका है, 56% वाटर इरोडेड एरियाज हैं जहां पे पानी ने इरोजन कॉज किया है, है ना, और बाकी जो है सलाइन और एल्कलाइन डिपॉजिट्स हैं। सलाइन मतलब जहां पे जो आपका सॉइल है उसमें जो नमक का कंटेंट है वो बहुत ज्यादा बढ़ गया है, और ऐसी सॉइल में अगर आप देखोगे ऐसी सॉइल में खेती बाड़ी करना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है। ठीक है प्यारे बच्चों, आगे बात करते हैं ना। अब कॉजेज ऑफ लैंड डिग्रेडेशन की बात करें तो झारखंड, छत्तीसगढ़, एमपी, उड़ीसा में माइनिंग एक मेजर कॉज है, ठीक है। अगर हम गुजरात, राजस्थान, एमपी, महाराष्ट्र की बात करें तो ओवर ग्रेजिंग एक बहुत बड़ा कॉज है। ओवर ग्रेजिंग मतलब जरूरत से ज्यादा जब जानवर आपकी घास चढ़ जाते हैं तो एरिया क्या हो जाता है, बेकार हो जाता है, और ऐसे एरिया में आप दोबारा से मतलब लैंड को सही करना अपने आप में बहुत बड़ा मुश्किल टास्क है। आगे बात करते हैं पंजाब, हरियाणा, वेस्टर्न यूपी में ओवर इरिगेशन। यहाँ पे अगर आप देखोगे जितने भी इलाके पंजाब, हरियाणा, वेस्टर्न यूपी, यहाँ एग्रीकल्चर बहुत ज्यादा होता है, है ना। अब जरूरत, अब यहाँ दिक्कत क्या है कि किसानों ने जरूरत से ज्यादा पानी डाल दिया खेतों में। जो पानी जब जरूरत से ज्यादा डालोगे तो खेत में पानी जमा हो जाएगा, और ये जो जमा हुआ पानी ये क्या करता है, सॉइल की फर्टिलिटी को खराब करता है, सॉइल के सॉल्ट कंटेंट को बढ़ा देता है, उसको ज्यादा एल्कलाइन बना देता है। एज अ रिजल्ट वो अभी खेती बाड़ी करने के लिए काफी ज्यादा फ्यूजिबल नहीं रहती। फिर किसान क्या करेगा, उसको ठीक करने के लिए और फर्टिलाइजर डालेगा और केमिकल डालेगा, उससे क्या होगा, सॉइल और खराब होगी और बेकार होगी। तो ये कॉमन रीजन है जिसके चलते यहाँ पे सॉइल डिग्रेड हो गई, ये लैंड डिग्रेड हो गई। चलिए अब क्या कर सकते हैं, क्वेश्चन क्या है कि आप यहाँ पे इसको सॉल्व कैसे कर सकते हो। नंबर वन, एफॉरेस्टेशन करिए, यानी प्लांट मोर ट्रीज, ज्यादा से ज्यादा पेड़ उगाइए। दूसरा, शेल्टर बेल्ट आप लगा सकते हैं। शेल्टर बेल्ट क्या होता है, पेड़ों को एक सीध में लगाना। जब आप एक स्ट्रेट लाइन में पेड़ प्लांट करते हैं, पेड़ लगाते हैं, तो उससे क्या होता है, जब कभी तेज हवा चलती है तो हवा का जो फोर्स है ना बेटा, वो ब्रेक हो जाता है, टूट जाता है, और यहाँ पे जो सॉइल है आपकी वो इरोड नहीं हो पाती, खराब नहीं हो पाती, राइट। फिर अगर आप देखेंगे कंट्रोल ऑन ओवर ग्रेजिंग, यानी गाय भैंसों को एक ही जगह पे चारा नहीं चराना चाहिए, इनकी जगह बदलते रहिए, जिससे क्या होगा कि जिस जमीन की घास इन्होंने खाई है उसको रिकवर करने का मौका मिला है। बिकॉज एक ही जगह पे रहेगा तो यार फिर से क्या होगा, जमीन आपकी बेकार हो जाएगी, बर्बाद हो जाएगी।
अब देखिए अगला, stabilization of sand dunes by planting the thorny bushes. Sand dunes क्या होते हैं, आपको देखा होगा मिट्टी के जो रेत के पहाड़ बन जाते हैं ना कई बार रेगिस्तान वाले इलाकों में, तो अगर इसके आसपास अगर आप झाड़ियां लगा देंगे तो झाड़ियां क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा कंट्रोल करके रखेंगे। तो आप ऐसी झाड़ियां लगा सकते हैं जिससे सैंड ड्यून्स ना क्रिएट हो। सैंड ड्यून्स ज्यादा होंगे तो आप देखोगे डेजर्ट वाला इलाका भी थोड़ा बढ़ता जाएगा, डेजर्टिफिकेशन और बढ़ता जाएगा, है ना। तो जरूरी है आप ऐसी कटीली झाड़ियां लगा देंगे कांटे वाली तो ये इसको रोक पाएगा। चलिए अब बात करते हैं सॉइल एज अ रिसोर्स की, ठीक है, बड़ा अच्छा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, सॉइल की अगर हम बात करें सबसे इंपॉर्टेंट रिन्यूएबल रिसोर्स है। अब सॉइल किससे बनती है, बहुत सारे फोर्सेस से, ठीक है। अब देखिए कि जो टेम्परेचर में बदलाव हो रहा है, है ना, या हो सकता है बहता हुआ पानी है, विंड्स हैं, ग्लेशियर्स हैं, ऐसे बहुत सारे नेचुरल फोर्सेस हैं जो आपके सॉइल के फॉर्मेशन में बड़ी मदद करते हैं। देखिए सॉइल बनाना बड़ा ईजी है। सॉइल देखिए जिस जिस पत्थर के टूटने से, पत्थर क्या होते हैं, बड़े बड़े रॉक्स, है ना। तो अगर आप देखोगे, मान लीजिए कि फॉर एग्जांपल मैं चला जाऊं भारत के सेंट्रल इलाके में, मैं चला जाऊं महाराष्ट्र, गुजरात, इसके नीचे वाले इलाके में, या कर्नाटका के ऊपर वाला इलाका, तो आप देखोगे कि यहाँ पे मेजोरिटी ये इलाका कहलाता है भारत का पेनिनसुलर रीजन। और इस इलाके के अंदर जो वॉल्केनिक एक्टिविटी कई सालों पहले, बहुत मिलियंस ऑफ पहले काफी एक्टिव रही है, काफी बढ़िया रही है, ठीक है। तो एज अ रिजल्ट क्या हुआ कि जब लावा या जो मैग्मा था आपका, जब वो धरती के अंदर से बाहर निकला तो बहुत गर्म था, लेकिन जब अर्थ के टेम्परेचर में आया, नॉर्मल टेम्परेचर में आया, तो क्या हुआ बच्चों, ठंडा होने लगा। अब जब ये ठंडा होकर के जम गया तो क्या बन गया, पत्थर बन गया, रॉक बन गया। अब over the period of time इस बारिश भी हुई तो बारिश क्या करेगा, रॉक को नरम करेगा, मुलायम करेगा। फिर धूप पड़ेगी तो क्या होगा, पत्थर चिटकेगा, है ना। फिर इसमें हो सकता है कई सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म घुस जाएं तो और स्पेस क्रिएट करेंगे। तो ऐसे क्या हुआ कि पत्थर क्या हुआ, टूटते गए, टूट करके पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट होते गए, जिसको आप सॉइल कह सकते हो, है ना। तो आप देखोगे इन इलाकों में ब्लैक सॉइल काफी मिलती है। आप भारत में देखोगे, भारत का जो नॉर्दर्न प्लेन्स हैं, यहाँ पे जो नदियां थी, हिमालयन नदियां, ब्रह्मपुत्र, इंदा गंग, इंदस गंगा और इनकी ट्राइब्यूटरीज, जब ये बहना स्टार्ट हुई तो अपने साथ काफी सारी मिट्टी बहा के ले आई और ये मिट्टी जो थी ला के डिपॉजिट करती गई, जमा करती गई। एज अ रिजल्ट आप देखोगे यहाँ पे एलुवियल सॉइल बनना स्टार्ट हो गई, ठीक है। तो आप कह सकते हो कि इस कई सारे ऐसे नेचुरल फैक्टर्स हैं जो सॉइल के लाइक ग्रोथ में या उसके फॉर्मेशन में कंट्रीब्यूट करते हैं। आगे बात करते हैं ना, टाइप्स ऑफ सॉइल की बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे अलूवियल सॉइल की। बहुत फर्टाइल सॉइल होती है एंड आप कह सकते हो उसके अंदर क्या होता है, सैंड सिल्ट एंड क्ले। मैंने आपको बताया था कि ऐसी सॉइल है जो सोशल साइंस पढ़ती है। सोशल साइंस मतलब सैंड सिल्ट और क्ले, ठीक है। फर्टाइल है, कहां पाई जाती है, जनरली भारत के नॉर्दर्न पार्ट्स में ज्यादा मिलती है। थोड़ा सा छोटा सा इलाका है जहां से ये थोड़ी सी स्प्रेड होती हुई आपको दिखेगी राजस्थान गुजरात के पार्ट्स में भी, ठीक है। तीन बड़े मेजर सिस्टम्स ने इसको फॉर्म किया है, Ganga, Indus, Brahmaputra. Extends in Rajasthan and Gujarat through narrow corridor, वही जो आपको बता रहा हूं छोटा सा इलाका, ठीक है। साथ ही साथ आपको जो डेल्टा एरियाज है, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी के डेल्टा एरिया क्या खास है, डेल्टा एरिया आप देखो, डेल्टा वो इलाका है जहां पे नदी अपना सारा मिट्टी विट्टी छोड़ करके पानी लेकर के आगे चली जाती है समुद्र से मिलने। तो ये वो इलाका है जहां पे दलदल वाला सिचुएशन भी होगा, यानी गीली मिट्टी होगी, कीचड़ वाली सिचुएशन होगा, थोड़ा थोड़ा पानी होगा। तो ऐसे इलाकों में आप देखोगे एलुवियल सॉइल के मिलने के चांसेस काफी ज्यादा होते हैं, जैसे कि हमारे इन नदियों के डेल्टास में मिलते हैं, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ठीक है। किसके लिए अच्छी है, शुगर केन के लिए, चावल के लिए, दालें उगाने के लिए, है ना, गेहूं उगाने के लिए, इन सब अनाजों को उगाने के लिए एलुवियल सॉइल बहुत बढ़िया है, ठीक है। फिर अगर आप बात करेंगे बच्चे की, हमारे पास दो तरीके से डिवीजन मिलता है हमको, नंबर वन बांगर और खादर। देखिए बांगर क्या है, बांगर आपकी ओल्ड एलुवियल सॉइल है। ओल्ड एलुवियल सॉइल मतलब पुरानी मिट्टी जिसको पहले नदियों ने डिपॉजिट किया है। अभी क्या है कि इसके अंदर आपको कैल्शियम कार्बोनेट के छोटे छोटे टुकड़े डिपॉजिट्स मिलेंगे, जिसको आप कंकड़ कहते हैं। आपने देखा होगा कभी आप मिट्टी उठाओ तो उसके अंदर छोटे छोटे स्टोन्स आपको दिखाई देते हैं। तो स्टोन्स क्या है, कंकड़ कहते हैं ना कई बार मम्मी कि इसमें मत खेलो कंकड़ लग जाएगा, तो कंकड़ क्या है, वो छोटे छोटे स्टोन्स जो आपको दिखाई देते हैं, राइट। तो ये काफी रफ से होते हैं। तो ऐसी मिट्टी में खेती बाड़ी करना बहुत ईजी नहीं है, ठीक है। फिर आप खादर की बात करो, खादर बच्चा वो इलाका है जहां पे आपको नई एलुवियल सॉइल मिलती है। नई एलुवियल सॉइल मतलब चिकनी मिट्टी, नई मिट्टी। अब आप देखोगे ऐसे इलाकों में बाढ़ बहुत आती है, तो जितने भी बाढ़ प्रभावित क्षेत्र हैं, फ्लड प्लेन एरियाज हैं, ठीक है, वहां पे आप देखोगे कि इस प्रकार की मिट्टी बहुत कॉमन है। यहाँ पे क्या आता है, बाढ़ आती है और बाढ़ का पानी अपने साथ नई मिट्टी लेके आता है, पुरानी बहा ले जाता है, तो ऐसी जगह मिट्टी काफी ज्यादा रिफ्रेश होती रहती है, डन। और उसके बाद अगर आप देखोगे जो आपके पियडमोंट इलाका, पियडमोंट इलाका क्या होता है कि जो जनरली जब कभी भी पहाड़ खत्म होते हैं ना, तो पहाड़ के खत्म होने के बाद का जो प्लेन एरिया होता है वो पियडमोंट जोन कहलाता है। तो अगर आप पियडमोंट जोन में जाओगे तो वहां पे भी आपको कई बार इस तरीके की मिट्टी देखने को मिलती है, कई बार, है ना, ऊपर नॉर्दर्न पार्ट्स के अंदर। डन। चलिए अब हम बात करते हैं फटाफट से ब्लैक सॉइल की। देखिए ब्लैक सॉइल मतलब काली मिट्टी है ना, ये काली काली मिट्टी, ये रेगुर वाली सॉइल है ना, उगता है इसमें कॉटन, होता नहीं कुछ बॉयल, तो याद कर लीजिएगा इस चीज को। तो इसको हम रेगुर मिट्टी भी कहते हैं, also known as regur soils. Extremely fine होती है, क्ले मटेरियल से बनी होती है, मॉइस्चर इन नमी होल्ड करने का जो कैपेसिटी होता है इनका बहुत जबरदस्त होता है। कैल्शियम कार्बोनेट होता है इसमें, मैग्नीशियम होता है, पोटैश और लाइम होता है, ठीक है। फॉस्फोरस जो कंपाउंड है, फॉस्फोरस बेटा इसके अंदर बड़ा कम मात्रा मिलता है। कहाँ मिलेगी आपको? भारत के जितना भी डेक्कन ट्रैप का रीजन, यानी महाराष्ट्र, सौराष्ट्र, मालवा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तो वहां पे आपको मिल जाती है बच्चा हमारी काली मिट्टी। साथ ही साथ जो कृष्णा और गोदावरी की नदियों की जो वैलीज हैं, जो ये वैली क्रिएट करती हैं, घाटी क्रिएट करती हैं, वहां पे भी आपको थोड़ी थोड़ी ये मिट्टी देखने को मिलेगी, दैट इज ब्लैक सॉइल, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं रेड एंड येलो मिट्टी। देखिए रेड एंड येलो मिट्टी कहाँ डेवलप होती है? इग्नियस क्रिस्टलाइन रॉक्स पे, ठीक है, ऐसे इलाकों में जहां पे रेनफॉल काफी ज्यादा कम है। कहां पे? भारत की eastern and southern parts of Deccan plateau में। तो डेक्कन प्लेट्यू का रीजन कौन सा है आपका, देखिए मैं बना देता हूं यहाँ पे, देखो बहुत सिंपल है। तो ये वाला जो आपका सेक्शन है ये कहलाता है आपका डेक्कन प्लेट्यू रीजन। तो डेक्कन प्लेट्यू के जो ईस्टर्न पार्ट है, ठीक है, डेक्कन प्लेट्यू का जो ईस्टर्न पार्ट है, इधर वाला और दक्षिणी वाला इलाका, यानी ये वाला सेक्शन और ये वाला सेक्शन, ठीक है, यानी अगर मैं बात करूं ये वाला सेक्शन ईस्टर्न पार्ट और सदर्न पार्ट, ये वाला पार्ट, तो यहाँ पे आपको कहीं ना कहीं मिलने वाली है रेड एंड येलो सॉइल्स, ठीक है। चलिए अगर आप बात करें कहाँ मिलती है, Orissa, Chhattisgarh, southern part of middle Ganga plain और Piedmont zone, Piedmont zone of Western Ghats, ठीक है, यहाँ पे भी कुछ आपको मिल जाती है पियडमोंट जोन। तो पियडमोंट जोन मैंने आपको बताया क्या होता है बेटा, कोई भी पहाड़ है, है ना, जहां पहाड़ एंड होता है, जहां पे पहाड़ एंड होता है, तो ये वाला जो इलाका है ये कहलाता है आपका पियडमोंट का इलाका, यानी पियडमोंट जोन कहते हैं इसको हम लोग, ठीक है। तो पियडमोंट जोन हमेशा ध्यान रखिएगा कि पहाड़ों के एंड होने के बाद का जो इलाका है वो पियडमोंट वाला इलाका कहलाता है। तो ये मिट्टी पाती है, अगर आप देखोगे वेस्टर्न घाट्स में क्या है, पहाड़ है, तो जहां पहाड़ एंड हो रहे हैं उसके बाद का जो इलाका वो उसका पियडमोंट इलाका है, ठीक है। तो वहां पे भी आपको क्या मिल रही है, वहां पे भी आपको रेड एंड येलो सॉइल मिल रही है। अब रेड कलर क्यों होता है, बिकॉज इसमें जब पत्थरों में आयरन डिफ्यूज हो जाता है, आयरन घुस जाता है, तो उसको रेड कलर देता है। और वही जब इसमें मॉइस्चर होता है, हाइड्रेटेड होती है जब ये, तब ये येलो कलर की दिखाई देती है। आगे बात करते हैं फटाफट से लेटराइट सॉइल। देखिए लेटराइट आता है लैटिन शब्द लेटर से, इसका मीनिंग है पत्थर यानी ब्रिक, ठीक है।
ये ऐसे इलाकों में डेवलप होती है जहां पे बहुत हैवी रेनफॉल है और टेम्परेचर भी आपका बहुत ज्यादा है, है ना। एज अ रिजल्ट क्या होता है, जिस इलाकों में टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, गर्मी बहुत है, रेनफॉल बहुत है, तो अब पानी क्या करता है, पानी जो पत्थर है ना, पत्थर के जितने भी ऐसे कॉन्टिनेंट्स, मतलब जो रॉक आप समझ लीजिए, रॉक में कई बार कई सारे कंपोनेंट्स होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो पानी के साथ बड़ी आसानी से घुल सकते हैं, उसको आप सॉल्युबल कहते हैं, ठीक है। तो ये क्या होता है, जब पानी फोर्स के साथ आता है तो ऐसे कंपोनेंट्स को अपने साथ बहा के ले जाता है एज और ले जाने के बाद कहीं ना कहीं जाके डिपॉजिट कर देता है। तो ऐसे इसको हम कहते हैं लीचिंग प्रोसेस। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? लीचिंग प्रोसेस। तो ऐसी मिट्टियां ना इसी द्वारा बनती हैं, इसी तरीके से बनती है, ठीक है। तो आप देखोगे इसमें जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं ना बिल्कुल पुअर होते हैं, बिकॉज पानी मोस्ट ऑफ द न्यूट्रिएंट्स अपने साथ बहा के ले गया है, ठीक है, डन। तो ह्यूमस कंटेंट बहुत लो है बिकॉज मैक्सिमम माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो डिकम्पोजर्स या बैक्टीरिया है ये डिस्ट्रॉय हो जाते हैं बिकॉज ऑफ हाई टेम्परेचर। तो इसमें ह्यूमस कंटेंट डेफिनेटली बातें नहीं मिलने वाला, बहुत कम होगा। कहां मिलेगा? कर्नाटक, केरला, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश और हिली इलाके आपके उड़ीसा और आसाम के। इसके अलावा कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु के जो हिली एरियाज हैं वहां पे चाय और कॉफी की खेती के लिए काफी अच्छी है। तमिलनाडु, आंध्रा और केरला के अंदर जो काजू होता है, कैश्यू नट, बेटा उसकी खेती के लिए भी आप कह सकते हो लेटराइट सॉइल को काफी इस्तेमाल किया जाता है। फिर आते हैं फटाफट से एरिड सॉइल्स। एरिड सॉइल्स का मतलब क्या होता है बच्चों? एरिड सॉइल्स यानी आपके ड्राई रीजन में पाई जाने वाली सॉइल्स। एरिड शब्द का मतलब है ड्राई, ठीक है। तो ये रेड से ब्राउन कलर में होती है, सैंडी इन होती है, रेतीली होती है टेक्सचर के अंदर और काफी सॉल्टी होती है। कई सारी जगह आप देखोगे कि सॉल्ट कंटेंट इतना ज्यादा है कि इवापोरेट करने के बाद इससे कॉमन सॉल्ट यानी नमक बनाया जाता है, ठीक है। तो आप देखेंगे ड्राई क्लाइमेट, हाई टेम्परेचर के चलते इवापोरेशन रेट हाई है, तो एज ए रिजल्ट यहाँ पे ह्यूमस या ऑर्गेनिक कंटेंट बिल्कुल नहीं मिलेगा और इन सॉइल्स में नमी भी नहीं होती, यानी मॉइस्चर भी नहीं होता, ठीक है। इनफैक्ट अगर आप जाओगे कभी भी होराइजन्स यानी सॉइल का अगर थोड़ा सा सैंपल उठाओ तो जो उसका निचला लेयर है वहां पे आपको बहुत सारे कंकड़ मिलेंगे छोटे छोटे, ठीक है। इनफैक्ट अगर आप देखोगे तो अभी जो है वेस्टर्न राजस्थान के अंदर थोड़ा बहुत जो मॉडर्न टेक्निक्स का इस्तेमाल किया गया उसके चलते ये थोड़ी कल्टिवेबल हो गई, मतलब इसमें थोड़ी बहुत खेती बाड़ी की जा रही है। आगे बात करते हैं फटाफट से फॉरेस्ट सॉइल्स की, ठीक है। फॉरेस्ट सॉइल्स की अगर हम बात करें तो हिली एंड माउंटेनियस इलाकों में मिलती है, है ना, जहाँ पे रेन फॉरेस्ट आपके काफी अवेलेबल है, ऐसे इलाके जहाँ बारिश काफी हो रही है, धूप भी ठीक ठाक है, ठीक है। ऐसे इलाकों में अगर आप देखोगे, अगर आप घाटी वाले इलाके में जाइए, वैली साइड्स में जाइए, तो सॉइल काफी स्लिपरी है, लोमी मतलब स्टिकी और स्लिपरी टाइप की है, ठीक है। और अगर अपर इलाकों में जाइए, थोड़ी हाइट पे जाइए, तो वहां पे ये काफी रफ सी है, रफ मतलब कोर्स, काफी मोटी है। एंड स्नो कवर्ड एरियाज में अगर आप देखेंगे तो ऐसी सॉइल जहां पे बारिश, ऐसी ऐसे एरियाज जहां पे बर्फबारी बहुत होती है, बहुत बर्फ गिरती है, इस सॉइल का जो कंटेंट है वो काफी एसिडिक है, मतलब काफी बेकार आप समझ सकते हैं, ठीक है। इनफैक्ट अगर आप देखोगे जो low parts of the valleys हैं, अगर आप घाटियों के निचले इलाके में आ जाइए, है ना, या फिर आप एलुवियल फैन वाले इलाके में आ जाइए, तो वहां पे सॉइल फर्टाइल मिलेगी। एलुवियल फैन क्या होता है बेटा, कई बार जब पहाड़ों से नदियां निकलती हैं बाहर, तो जितना भी एलुवियल सॉइल है ना उसको ऐसा पंखे के शेप में डिपॉजिट कर देती है, ठीक है। पहाड़ों से निकलने के बाद जब प्लेन एरियाज में एंटर कर रही होती है, कई बार एलुवियल मिट्टी को या इस तरीके से आप कह सकते हो मिट्टी को, सॉइल को ऐसे पंखे के शेप में आ, ये क्या करते हैं, डिपॉजिट कर देती हैं, तो इसको हम लोग कहते हैं अलूवियल फैन। क्या कहते हैं बेटा इसको हम लोग? अलूवियल फैन, ठीक है। तो फैन इसलिए कहा जाता है because पंखे जैसा शेप बन जाता है मिट्टी के डिपॉजिट होने से। तो ऐसे इलाकों में भी आपको फॉरेस्ट सॉइल्स मिलती हैं। अब देखिए सॉइल इरोजन किसे कहते हैं? सॉइल इरोजन बहुत सिंपल है यहाँ पे कि denudation of the soil cover, यानी कभी भी हो सकता है कि ह्यूमन एरर की वजह से, यानी गलत तरीके से फार्मिंग करने की वजह से, या फिर नेचुरल फोर्सेज लाइक वाटर हो गया आपका, है ना, या विंड हो गया, इसकी वजह से क्या होता है कि सॉइल आपका जो सॉइल का टॉप सॉइल है वो रिमूव हो जाता है, हट जाता है, इसको हम कहते हैं सॉइल इरोजन। कई सारे कारण है, डिफॉरेस्टेशन, ओवरग्रेजिंग, कंस्ट्रक्शन और माइनिंग एक्टिविटीज। अब कई बार जो है इस सॉइल इरोजन के दो तरीके के टाइप्स है। नंबर वन, पहला है आपका वाटर इरोजन जो पानी कॉज करता है, दूसरा आपका विंड इरोजन। अब क्या होता है, कई बार पानी जो है ना जब क्ले सॉइल्स के थ्रू होके गुजरता है फोर्स के साथ, तो उसमें ना कई सारे गड्ढे बना देता है जिसको आप गली कहते हैं। क्या कहते हैं इसको आप? गली ना, ऐसे चैनल्स क्रिएट कर देगा, ठीक है। तो आप क्या कहते हैं इसको? कहते हैं गली। और ऐसी जमीन जो है ना अभी खेती बाड़ी के लिए बिल्कुल अनफिट है, तो इसको हम कहते हैं बैडलैंड। फॉर एग्जाम्पल अगर आप कभी चंबल जाएंगे तो चंबल में ऐसे कई सारे बीहड़ हैं, कई सारे बैडलैंड्स हैं जिसको आप रेवाइंस कहते हैं वहां की लोकल भाषा में, ठीक है, ज्योग्राफी की भाषा में। इनफैक्ट अगर आप देखोगे कई बार ऐसा होता है कि अगर मान लीजिए ढलान है, ढलान मतलब स्लोप है, तो पानी बहुत तेजी से आ रहा है, तो पानी इतनी तेजी से आ रहा है कि उसके साथ कई सारे लेवल, मतलब बहुत सारी वॉल्यूम में मिट्टी अपने साथ बहा के लेके आ रहा है। अब इसमें हो ये रहा है बेटा, जब पानी बहुत तेजी से आता है, मिट्टी काफी तेजी से बहा के लाता है, तो ऐसा लगता है पानी ने एक पूरा शीट क्रिएट कर लिया। शीट मतलब जब पेपर का शीट होता है ना, तो ऐसा लगता है पानी है ना, पानी की पूरी शीट बह रही है, है ना। और ये कब होगा? जब कहीं ना कहीं ढलान होगी, स्लोप होगा। तो ऐसे इरोजन को हम कहते हैं आपका बच्चे, ऐसे इरोजन को हम लोग क्या कहते हैं? ऐसे इरोजन को हम कहते हैं शीट इरोजन, ठीक है, डन। अब कई बार क्या होता है बच्चे, जो आपकी विंड होती है वो भी कई बार इरोजन कॉज करती है ना, विंड इरोजन को आप कहते हैं। तो कई बार ऐसा भी होगा जो विंड है आपकी वो उड़ा के ले जाएगी आपके टॉप सॉइल कवर को, तो उसको हम कहेंगे विंड इरोजन। अब सवाल उठता है कि इसको कंजर्व कैसे किया जाए। देखिए नंबर वन, इसमें क्या किया जाए, कॉन्टूर प्लाउइंग। देखिए कॉन्टूर प्लाउइंग में क्या होता है, एक स्लोप में हम कई बार ऐसी लाइन से बना लेते हैं, ठीक है, है ना। अगर हम बात करें हमने क्या किया है, एक स्लोप, एक ढलान है, उसमें हमने ऐसे इस पैरेलल शेप में चीजों को, मतलब जो जमीन है उस पर खेती बाड़ी करनी स्टार्ट कर दी। तो आपने यहाँ भी प्लांट्स लगा दिए, यहाँ भी लगा दिए, यहाँ भी लगा दिए, और यहाँ पे बड़े बड़े प्लांट्स लगा दिए, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं कॉन्टूर लाइंस, और जब आप इसके अलोंग खेती बाड़ी करते हो तो इसको हम कहते हैं कॉन्टूर प्लाविंग, ठीक है। तो बहुत सिंपल सी बात है, आपने क्या किया, अगर ढलान वाला इलाका है तो उसमें खेतों को कुछ इस तरीके से काट लिया और यहाँ पे सब पेड़ पौधे लगा दिए, तो उसको हम कहते हैं कॉन्टूर प्लाविंग। इससे क्या होता है कि जब पानी बहता है तो उसका फोर्स जो है काफी ज्यादा डिक्रीज हो जाता है। इनफैक्ट विंड भी आपकी सॉइल को बहा के नहीं ले जा पाएगी, ठीक है। टेरिस कल्टीवेशन आप देखोगे वेस्टर्न और सेंट्रल हिमालय में काफी कॉमन है कि आप क्या करते हैं, यहाँ पे ऐसा छज्जा जैसा बना लेते हैं। टेरिस का मतलब होता है ना छज्जा, तो यहाँ क्या करते हैं, स्टेयर्स के फॉर्म में ना पूरे जो आपके खेत होते हैं इसको काट लिया जाता है। ऐसा लगता है सीढ़ियां बनी हुई है, बट ये सीढ़ियां नहीं है, आपके खेत ही हैं, इसको स्टेयर्स के फॉर्म में काट लेते हैं, स्टेप्स के फॉर्म में काट लेते हैं, ताकि जब पानी आए तो पानी का फोर्स काफी ज्यादा ब्रेक डाउन हो जाए, ठीक है। इसको हम कहते हैं टेरिस कल्टीवेशन। स्ट्रिप क्रॉपिंग में क्या होता है, हमने क्या किया यहाँ पे कि दो मेजर क्रॉप्स हमारे एक्स एंड एक्स, है ना, इसके बीच में हमने क्या किया कि थोड़ी थोड़ी घास लगा दी, ठीक है, एक घास का स्ट्रिप प्लांट कर दिया। इससे क्या होगा कि हमारा जो घास वगैरह है या जो एक्स्ट्रा मटेरियल हमने लगाया है ये एकदम जड़ों को मजबूती से पकड़ के रखेगा और ऐसे केस में वाटर या विंड से आपका सॉइल इंपैक्ट नहीं होगा, ठीक है। शेल्टर बेल्ट बहुत सिंपल है कि सीधी लाइन में बेल्ट लगा देना, सीधी लाइन में पेड़ लगा देना, जिससे क्या होता है विंड का जो फ्लो होता है बेटा वो टूट जाता है। डन।
चलिए लास्ट में एक जबरदस्त सा केस स्टडी आता है ना आपके एनसीईआरटी के अंदर, इसको पढ़ लेते हैं फटाफट से कि अगर देखोगे सुखो मंजरी विलेज और झबुआ विलेज में जो ट्री डेंसिटी है वो काफी बढ़ गई है, यानी जो पेड़ों का जो घनापन है ना, पेड़ों का जो घनापन है, पेड़ों का जो आबादी है वो काफी बढ़ गया है। थर्टीन पर हेक्टर से लेकर के one two seven two per hectare, यानी पहले अगर आप बात करोगे तो एक हेक्टर में मात्र तेरह पेड़ थे, लेकिन अभी गांव वालों की मदद से क्या हुआ है कि नाइनटीन नाइनटी टू का डेटा उठाएं तो एक हेक्टर में बारह सौ से ज्यादा पेड़ लगाए हुए हैं, ठीक है। तो इनफैक्ट अगर आप देखोगे अगर लोग डिसीजन मेकर्स बन जाएं तो आप काफी इंपैक्ट देख सकते हैं। For example Madhya Pradesh government के अंदर, ठीक है, makers by the Madhya Pradesh government, for example आप देख सकते हो 2.9 मिलियन हेक्टेयर्स या 1% of the India's land area अभी ग्रीन बना दिया गया है across the state through watershed management. अगर आप देख सकते हो एमपी में जो सरकार है उसने लोगों के साथ मिल करके करीब पूरे इलाके, पूरा पूरे स्टेट का करीब एक परसेंट का जो इलाका है वो भी बिल्कुल बहुत जबरदस्त ग्रीन हो चुका है। कैसे? लोगों ने मदद किया है पेड़ को उगाने में, पौधों को उगाने में, उगाने में, साथ ही साथ जो वहाँ के resources हैं उसको इफेक्टिव तरीके से इस्तेमाल करने में, यूटिलाइज करने में। तो ये दो एग्जाम्पल्स बड़े अच्छे हैं जो दिखाते हैं अगर लोग अगर चाहें तो डेफिनेट सी बात है क्या कर सकते हैं, resources को बचा सकते हैं, कंजर्व कर सकते हैं और साथ ही साथ डेवलप करने में भी मदद कर सकते हैं। चलिए तो आइए मिलके शपथ लेते हैं भैया कि एकदम resources को बचाएंगे, बचाने के साथ साथ कंजर्व करने में मदद करेंगे और साथ ही साथ सरकार के साथ मिल करके एक जबरदस्त राष्ट्र का निर्माण करेंगे जो ऑलरेडी बहुत खूबसूरत है, उसको और खूबसूरत बनाना है। चलिए तो इसी के साथ खत्म करते हैं आज के Mind map को। Thank you so much guys, उम्मीद है कि आपको ये फटाफट सा जबरदस्त वाला क्विक वाला रिकैप मजे आया होगा। इसके नोट्स आप डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक दिया हुआ है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जाइए क्लिक करिए, नोट्स डाउनलोड करिए, आसानी से पढ़िए और इस कहानी को दोबारा सुनिएगा, दोबारा एकदम मस्त नोट्स पढ़ने के बाद तो आपको और मजा आएगा, आप और अच्छा अंडरस्टैंड कर पाएंगे। चलिए मैं मिलता हूं आपसे अगली कहानी के अंदर, तब तक के लिए thank you दोस्तों, bye bye, take care, love you all and मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, बाय।